Radhe Radhe सभी भक्तों को। देखिए हमारे लाला सो रहे हैं, मैं इनको मॉर्निंग में उठा रही हूँ, ताली बजा के ही इनको मैं उठाती हूँ। अब इनका मैं कंबल हटा दूँगी। कंबल हटाने के बाद इनको उठा के बिठाऊँगी। पहले तो इनसे मैं एक दो चार बातें करती हूँ। मैं पहले छोटे लाला को उठाती हूँ मैं। देखिए मेरे छोटे लाला उठ गए हैं, एक क्यूट से मेरे लाला, छोटे से प्यारे से। देखिए अब मैं इस पर इनको बिठा दूँगी मैं अपने छोटे लाला को। अब ये बड़े लाला को जगाऊँगी मैं। ये मेरे बड़े लड्डू भी जग चुके हैं, देखिए बैठ गए हैं उठ के। अब मैं इनको इस पे गद्दे पे ही बिठा देती हूँ दोनों को साथ में ही। ये बैठ गए मेरे दोनों लड्डू गोपाल। अब मैं इनको सबसे पहले पानी पिलाऊंगी मैं इनको। ये रात भर सोए हुए हैं, इनको प्यास लगी होगी, तो मैं इनके लिए जल लेके आती हूँ। अब इनको जल पिलाऊंगी। पहले बड़े लड्डू को पिलाऊंगी मैं जल, उसके बाद ये मेरे छोटे मोहन भी पिएंगे। देखिए ये छोटे लाला का गिलास, ये बड़े लाला का था गिलास। ये जल पी चुके हैं दोनों मेरे लड्डू गोपाल। अब इनके हम नहाने की तैयारी करेंगे, ये स्नान करेंगे। मैं इनके वस्त्र उतार देती हूँ। ये छोटे लाला भी नहाएंगे, बड़े भी नहाएंगे, दोनों को नहलाऊंगी मैं। इनके कपड़े उतार देती हूँ। ये छोटे से मेरे नन्हे मुन्ने से लड्डू गोपाल हैं, पतले दुबले से। ये हैं बड़े, अब ये भी नहाएंगे, दोनों साथ में ही नहलाती हूँ मैं इनको। मैंने एक ये पीतल का बर्तन ले लिया है, इसी में बिठा के मैं इनको हर रोज़ स्नान कराती हूँ। जैसे भी होता है, कभी जल से भी नहला देती हूँ, दूध होता है कच्चा दूध तो उससे भी नहला देती हूँ मैं। दही जो भी घर में अवेलेबल होता है मैं उन चीज़ों से इनको स्नान करा देती हूँ। अब ये मैंने इनकी नहलाने की तैयारी कर ली है, इनको मैं नहलाऊँगी ये जल से। ये नॉर्मल जल है, मैंने ये जल से नहलाया है लाला। अब ये छोटे वाले भी नहाएंगे। इसी तरीके से दोनों को मैं नहला दूँगी वाह लालाओं को। अब मैं इनको दूध, ये कच्चा दूध है, इनसे भी थोड़ा थोड़ा मैं स्नान कराऊंगी इनको। उसके बाद फिर से इनके ऊपर सादा जल से स्नान कराती हूँ मैं। ये पुष्प अर्पण कर रही हूँ इनको।
उसके बाद ये तुलसी तुलसी के पत्ते हैं। अब इनको ये सादा जल से फिर से मैं इनको स्नान करा देती हूँ। मैं इसी प्रकार हर रोज़ इन अपने लालाओं को दोनों को स्नान कराती हूँ। स्नान कराने के बाद इनको वस्त्र पहनाती हूँ धुले हुए। अब इनको मैं एक रुमाल ले लिया है मैंने, ये इनका ये बना रखा है, इसी से ही मैं इनको नहलाने के बाद इनको पोंछती हूँ। मैं इनको पोंछने के बाद अब इनको मैं कपड़े पहना दूँगी मैं। फिर उसके बाद मैंने ये बड़े लाला पोंछ दिए हैं, नहा लिए हैं ये। अब ये छोटे लाला को भी इसमें से निकाल के इनको पोंछ देती हूँ मैं। मैंने इनको भी पोंछ दिया। अब इनको मैं कपड़े पहनाऊँगी। इसको हटा देती हूँ मैं। इसको जल को पौधों में या फिर कहीं पेड़ वगैरह इसमें ऐसी जगह डालें जहाँ पैर ना पड़े। ये छोटे लाला को ठंड लग रही है, जल्दी से कपड़े पहनाओ। मेरे ये लाला छोटे वाले ऊनी वस्त्र पहनने लगे हैं, ऊनी पोशाक पहनने लगे हैं। ये छोटे हैं, प्यारे से हैं, इनको ठंड ज़्यादा लगती है, इसलिए छोटे बच्चे जो होते हैं उनको ठंड ज़्यादा लगती है ना, इसी प्रकार ये भी हैं मेरे छोटे लाला। अब मैं ये बड़े वाले को वस्त्र पहनाऊंगी। मेरे वस्त्र निकाल लेती हूँ मैं इनके लिए, बड़े लाला के लिए। आइए चलिए, वस्त्र इनके मिल चुके हैं। चलिए पहले इनको इनका निक्कर पहनाते हैं, अंडरवियर पहना देते हैं इनको। ये पहन चुके हैं मेरे लड्डू बड़े वाले। अब ये इनको हम ये वस्त्र पहना देते हैं। इनकी ये पोशाक मैं घर पे ही बनाती हूँ, तो इस तरीके से इसको मैं बांध दूँगी, ये निकलेगी नहीं, फिर सरकती नहीं है, खुलती नहीं है, इधर उधर नहीं भागती फिर ये। अब मैंने ये इनको वस्त्र पहना दिए हैं। इनको मैं तिलक चंदन कर देती हूँ, छोटे लाला के भी कर देती हूँ, बड़े के कर दिया है। अब मैं इनको मिश्री का भोग लगाऊंगी। भोग लगाते समय तुलसी का पत्ता और घंटी बजाना ज़रूरी होता है। आप भी भोग लगाएं तो तुलसी का पत्ता ज़रूर रखें भोग में, और संडे के दिन तुलसी का पत्ता ना तोड़ें, तुलसी ना तोड़ें। पहले से ही एक डब्बे में तोड़कर फ्रिज में रख लें आप। और भोग लगाते समय घंटी अवश्य बजाएं या ताली बजाएं। मैंने इनकी पूजा कर दी है।
अब मैं इनको भोग लगाऊँ, दूध और बिस्किट जो घर में होता है मैं उसका भोग लगा देती हूँ। फल फ्रूट जो भी होते हैं, नहीं तो दूध का ही भोग लगाती हूँ मैं। बिस्किट हैं तो बिस्किट का भोग लगा देती हूँ मैं इनको। मैं इस तरीके से इनको पहले खिलाती हूँ एक एक निवाला, उसके बाद भोग। तुलसी के पत्ते देखिए मैंने अवश्य डाले हैं, आप भी अवश्य डालें। इनको भी मैं खिला देती हूँ छोटे वाले लड्डू गोपाल को। ये भी खा चुके हैं। अब ये भोग थोड़ी सी देर के लिए मैं इनके पास ही रहने दूँगी, इनसे बोलूँगी मैं खाइए आप। घंटी मैंने बजा दी है, घंटी या ताली बजाएं आप भी। अब मैं खाना बनाऊंगी तो फिर इस इनके इसके बाद खाने का भोग लगाऊंगी सबसे पहले इनको। I hope आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आएगी।